नमस्कार दोस्तों, auto Expert Diary में आपका स्वागत है। दोस्तों आज की वीडियो में हम डिटेल कंपैरिजन करने जा रहे हैं TVS Sport versus Hero HF hundred, Hero HF Deluxe का। कंपैरिजन करने की वजह भी आप ही लोग हैं, क्योंकि आपने TVS sport के वीडियो वाले कमेंट बॉक्स में काफ़ी ज़्यादा कमेंट किए हैं कि भाई TVS sport खरीदें या फिर हीरो HF 100 पर जाए। तो चलिए दोस्तों आज आपके सभी डाउट्स क्लियर कर दूंगा, छोटे से छोटा डाउट क्लियर कर दूंगा आपको दोनों में से कौन सी बाइक लेनी चाहिए और कौन सी बाइक यहाँ पर वैल्यू फॉर मनी है। तो चलिए दोस्तों, अगर आप TVS Sport versus Hero HF hundred या फिर हीरो HF Deluxe के बीच में कंफ्यूज हैं तो इस वीडियो को कम से कम पाँच से सात मिनट तक देख लें भाई, आपके सभी डाउट्स क्लियर कर दूंगा और आपके पैसे बिल्कुल जायज जगह जाएंगे, आपका एक भी रुपया वेस्ट नहीं होगा, क्योंकि भाई मैंने खुद एक्सपीरियंस किया है और इन दोनों बाइक्स के बीच में मैं काफी ज्यादा कंफ्यूज था और उसके बाद मैंने TVS sport ही क्यों खरीदी वो भी मैं आपको लास्ट में बताऊंगा। सबसे पहले बात कर लेते हैं दोनों बाइक्स के इंजन पावर्स की। तो दोस्तों हीरो HF 100 ले लीजिए या फिर हीरो HF Deluxe, दोनों ही बाइक्स में आपको सेम इंजन मिलता है, लेकिन हीरो HF Deluxe में आपको किक के साथ साथ सेल्फ वाला वेरिएंट भी मिल जाता है, लेकिन हीरो HF 100 में आपको सिर्फ किक वाला वेरिएंट मिलता है, सेल्फ हीरो HF 100 में आपको नहीं मिलता। बात की जाए इंजन की, तो यहाँ पर आपको सत्तानवे सीसी का single cylinder DHC air cooled engine मिलता है, जो आठ पीएस जनरेट करता है आठ हजार आरपीएम पर, आठ पॉइंट पाँच एनएम टॉर्क जनरेट करता है छह हजार आरपीएम पर। इस बाइक में आपको फोर स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन यानी कि चार गियर मिलते हैं। तीनों में ही आपको पावर फिगर्स बिल्कुल सेम मिलेंगे, और तो और आपकी स्प्लेंडर में भी आपको सेम इंजन मिलता है और same Hero HF Deluxe वाला ही पावर फिगर्स मिलता है। लेकिन अब बात की जाए आपकी TVS sport की, तो दोस्तों यहाँ पर आपको 100 सीसी का यानी कि सत्तानवे सीसी वाला इंजन नहीं मिलेगा। यहाँ पर आपको 109 सीसी का single cylinder four stroke FI air cooled engine मिलता है, जो जनरेट करता है आठ पॉइंट तीस पीएस तिहत्तर सौ पचास आरपीएम पर, आठ पॉइंट सात एनएम टॉर्क पैंतालीस सौ आरपीएम पर। अगर देखा जाए टॉर्क या फिर पावर बीएचपी में कोई ज्यादा बड़ा अंतर नहीं है, दोनों में ही आपको सेम मिलती है। लेकिन हीरो HF Deluxe और हीरो HF 100 में आपको 8000 आरपीएम पर मिलती है आठ पीएस, लेकिन दोस्तों आपकी TVS sport में 8.3 पीएस पावर मिलती है, वैसे तो सेम ही है, लेकिन यहाँ पर आपको तिहत्तर सौ आरपीएम पर मिलती है, यानी कि हीरो HF Deluxe और HF 100 से हल्की सी पहले मिल जाती है यहाँ पर आपको बीएचपी। लेकिन बात की जाए टॉर्क की, तो भाई टॉर्क आपको TVS sport में काफी पहले मिल जाता है। बात की जाए आपकी HF Deluxe और HF 100 की, तो दोस्तों यहाँ पर आपको 8.5 एनएम टॉर्क मिलता है 6000 आरपीएम पर, लेकिन आपकी TVS sport में आपको 4500 आरपीएम पर ही 8.7 एनएम टॉर्क मिलता है। तो दोस्तों देख सकते हैं 1500 आरपीएम कम पे आपको सेम टॉर्क मिलता है TVS sport में और हल्की सी पावर भी ज्यादा मिलती है, लेकिन दोनों बाइक्स में आपको गियर चार ही मिलते हैं। अब दोस्तों इंजन पावर की तो बात हो गई, अब बात कर लेते हैं दोनों बाइक्स के डायमेंशंस की। अगर बात की जाए आपकी हीरो HF 100 या फिर हीरो HF Deluxe के डायमेंशंस की, तो यहाँ पर आपको विड्थ मिलती है सात सौ बीस एम एम, लेंथ उन्नीस सौ पैंसठ एम एम, हाइट एक हज़ार पैंतालीस एम एम, ग्राउंड क्लियरेंस एक सौ पैंसठ एम एम, व्हील बेस है एच एफ डिलक्स या फिर एच एफ हंड्रेड का बारह सौ छत्तीस M M, fuel tank capacity है यहाँ पर साढ़े नौ लीटर और वेट है एच एफ डिलक्स या फिर एच एफ हंड्रेड का एक सौ दस किलो। लेकिन दोस्तों बात की जाए आपकी TVS sport के डायमेंशंस की, तो यहाँ पर विड्थ यानी कि चौड़ाई है सात सौ पाँच एम एम जो कि आपकी एच एफ से कम है। लेंथ उन्नीस सौ पचास एम एम, ये भी आपकी एच एफ से कम है। हाइट एक हज़ार अस्सी एम एम, एच एफ से ज़्यादा हाइट है आपकी TVS sport की। ग्राउंड क्लियरेंस एक सौ पिछहत्तर एम एम, ये भी आपकी एच एफ से ज़्यादा मिलेगा आपको TVS sport में। सीट हाइट की तो यहाँ पर सीट हाइट रहेगी बारह सौ छत्तीस एम एम TVS sport में। बात की जाए वेट की, तो दोस्तों अगर आप TVS sport किक वाला वेरिएंट खरीदेंगे तो यहाँ पर भी आपको एक सौ दस किलो वजन मिलेगा, लेकिन अगर आप सेल्फ स्टार्ट खरीदेंगे तो यहाँ पर आपको एक सौ बारह किलो वजन मिलेगा। बात की जाए TVS sport के फ्यूल टैंक कैपेसिटी की, तो दोस्तों यहाँ पर आपको दस लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी मिलेगी, लेकिन आपकी एच एफ डिलक्स में साढ़े नौ लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी मिलेगी। बात की जाए आपकी एच एफ डिलक्स या फिर एच एफ हंड्रेड के टायर साइज की, तो दोस्तों यहाँ पर आपको फ्रंट और रियर में दो पिछहत्तर का टायर मिलेगा और यहाँ पे आपको अट्ठारह इंच का अलॉय मिलेगा। बात की जाए ब्रेक्स की, तो यहाँ पर आपको फ्रंट और रियर में एक सौ तीस एम एम के ड्रम ब्रेक मिलेंगे। लेकिन बात की जाए आपकी TVS sport की, तो दोस्तों यहाँ पर आपको फ्रंट में तो दो पिछहत्तर का ही टायर मिलेगा, सेम एच एफ वाला ही, लेकिन यहाँ पे आपको सत्रह इंच का अलॉय व्हील मिलेगा और एच एफ में आपको अट्ठारह इंच का अलॉय व्हील। लेकिन दोस्तों मजे की बात यहाँ पर यह है, एच एफ में आपको रियर में भी यानी कि पिछले वाला टायर भी दो पिछहत्तर का ही मिलता है, लेकिन आपकी TVS sport में तीन जीरो सत्रह का मिलेगा, यानी कि एच एफ से हल्का सा चौड़ा टायर आपको TVS sport के रियर में मिलेगा। और बात की जाए आपके ब्रेकिंग सेटअप की, तो भाई TVS sport के फ्रंट में भी आपको एक सौ तीस एम एम का ही ड्रम ब्रेक मिलेगा, लेकिन रियर में आपको एक सौ दस एम एम का ड्रम ब्रेक दिया गया है, जो कि एच एफ डिलक्स से बीस एम एम कम है। अब बात कर लेते हैं दोनों बाइक्स के फीचर्स की, तो दोस्तों दोनों ही बाइक्स में आपको पायलट लैंप नहीं मिलते। TVS sport में आपको पहले मिला करते थे, लेकिन भाई अब दो हज़ार तेईस में कोई सी भी बाइक में आपको पायलट लैंप नहीं मिलेंगे। उसके साथ साथ दोनों ही बाइक्स में आपको फ्रंट में हेलोजन हेडलाइट मिलती है और टेल लाइट भी हेलोजन में ही मिलती है। हेलोजन में ही दोनों बाइक्स में आपको इंडिकेटर मिलते हैं और भाई दोनों ही बाइक्स में आपको एनालॉग मीटर मिलते हैं। सब कुछ यहाँ पर एनालॉग दिया गया है। लेकिन दोस्तों दोनों ही बाइक्स में आपको दो तीन काम के फीचर्स जरूर मिल जाते हैं। बिल्कुल देसी भाषा में आपको समझाऊंगा। अगर आपकी बाइक चल रही है और आपकी बाइक अचानक गिर जाए तो भाई जैसे ही आपकी बाइक टेढ़ी होगी तो आपकी बाइक का इंजन तुरंत बंद हो जाएगा। ऐसा नहीं है कि आपकी बाइक गिर जाए और उसके बाद भी घिसटती हुई जाए, ऐसा बिल्कुल नहीं होगा। आपकी बाइक का इंजन तुरंत बंद हो जाएगा। ये टेक्नोलॉजी आपको दोनों बाइक्स में दी गई है। या फिर अगर आपकी बाइक का स्टैंड लगा हुआ है तो भाई आपकी बाइक बिल्कुल स्टार्ट नहीं होगी, या फिर अगर आपकी बाइक का चलते चलते स्टैंड लग जाए तो उसके बाद भी आपकी बाइक का इंजन बंद हो जाएगा। ये टेक्नोलॉजी आपको दोनों बाइक्स में मिलेंगी। हीरो एच एफ हंड्रेड ले लीजिए, हीरो एच एफ डिलक्स ले लीजिए, या फिर TVS sport ले लीजिए, दोनों में ही आपको मिलेगी।
बात की जाए अगर मोबाइल चार्जर की, तो भाई मोबाइल चार्जर वाली सुविधा आपको दोनों में से कौन सी बाइक में भी नहीं दी गई है, उसके लिए आपको स्प्लेंडर पर ही जाना पड़ेगा। अब दोस्तों ये तो वो बातें हो गई जो आपको दोनों बाइक्स में मिलती हैं। अब बात कर लेते हैं मेरा पर्सनल ओपिनियन क्या है और दोनों में से मुझे कौन सी बाइक ज़्यादा बेहतर लगती है और मैंने TVS sport ही क्यों ली। सबसे पहले बात करेंगे इंजन की। तो भाई आपको हीरो HF Deluxe ले लीजिए या फिर हीरो HF 100, दोनों बाइक्स में आपको सेम इंजन मिलता है, लेकिन TVS sport में आपको 110 सीसी का यानी कि हल्का सा बड़ा इंजन मिल जाता है। तो भाई यहाँ पे आपको जो 4500 आरपीएम पर टॉर्क मिलता है वो आपके काफ़ी काम आने वाला है जब आप बाइक को या तो भगाने की इच्छा रखेंगे या फिर जब आप किसी को ओवरटेक करते हैं तो भाई आपको एक गियर डाउन करना होता है और आप सटाक से निकल जाते हैं। लेकिन भाई हीरो HF Deluxe या फिर हीरो HF 100 में आप ये चीज़ बिल्कुल मिस करेंगे, 100% मिस करेंगे। और सेकंड पॉइंट भी यहाँ पर इंजन से जुड़ा हुआ है। दोस्तों अगर आप अपनी TVS sport को, भाई मैंने खुद चलाई है, मेरे पास है, अगर आप अपनी TVS sport को 40 से 55 के बीच में चलाएंगे यानी कि 42 55 के एम पी एच, तो भाई आपकी बाइक में आपको इतनी ज़्यादा वाइब्रेशन नहीं मिलेगी। लेकिन दोस्तों अगर आप अपनी HF Deluxe या फिर HF 100 या फिर स्प्लेंडर को भी ले लीजिए, अगर उन बाइक्स को आप 50 के एम पी एच पर यानी कि 50 की स्पीड पे चलाएंगे तो भाई साहब आपके पैरों में, हाथों में आपको झरनाटे भर भर के मिलने वाले हैं। वहाँ पे आपको वाइब्रेशंस काफ़ी ज़्यादा मिलती हैं 40 के एम पी एच के बाद ही। लेकिन आपकी TVS sport में आपको बता दूं भाई 60 के एम पी एच के बाद बिल्कुल वाइब्रेशन अच्छी खासी मिलेंगी, लेकिन 60 से नीचे आपको फील बिल्कुल नहीं होने वाली वाइब्रेशन। ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है अपनी TVS sport के साथ। और अगर बात की जाए TVS sport की मिड रेंज या फिर टॉप एंड कैसा है, तो दोस्तों मिड रेंज तक यानी कि बाइक 55-60 तक काफ़ी अच्छा परफॉर्म करती है, 70 तक भी ठीक ठाक चली जाती है, लेकिन भाई 70 के बाद बाइक में जान बिल्कुल खत्म हो जाती है। उसके बाद तो बाइक हल्ला ही मचाती है, घै घै घै। लेकिन भाई और मैं तो आपको यही कहूँगा भाई आपकी HF Deluxe हो या फिर स्प्लेंडर हो या फिर आपकी प्लेटिना हो या फिर आपकी TVS sport, अपनी बाइक को 50 से 60 के एम पी एच के बीच ही चलाएं, आपको माइलेज भी अच्छा मिलेगा। और भाई इन बाइकों में आपको इतनी खास ब्रेकिंग भी नहीं मिलती, इसलिए अगर भाई इमरजेंसी में आपको ब्रेकिंग करनी पड़ जाए तो आपकी बाइक 50-60 के एम पी एच पे अच्छी खासी कंट्रोल भी हो जाएगी। इसलिए अपनी कोई सी बाइक बाइक हो, अपनी बाइक को भाई उसकी कैपेबिलिटीज़ के हिसाब से ही राइड करें, जैसी उसमें क्षमता हो उस हिसाब से उसको चलाएं। TVS sport भी लगभग आपकी सड़सठ हज़ार यानी कि सिक्सटी सेवन थाउजेंड रुपीज़ में आपको मिल जाती है ऑन रोड, और HF 100 भी आपको लगभग सड़सठ हज़ार यानी कि सिक्सटी सेवन थाउजेंड रुपीज़ में ऑन रोड मिल जाती है। देख सकते हैं दोस्तों आप दोनों बाइक्स का प्राइस बिल्कुल सेम है, लेकिन उसके बाद लुक्स में काफ़ी ज़्यादा अंतर यहाँ पर आ जाता है। अब आपकी स्क्रीन पर अभी वैसे तो दोनों ही बाइक्स हैं, लेकिन मैं आपको गिनवा देता हूँ लुक्स में आपको क्या क्या अंतर मिलेंगे। सबसे पहले आपको बता दूँ आपका ग्रैब हैंडल, जो आपको सीट के पीछे ग्रैब हैंडल मिलता है, कुछ लोग इसको कैरियर भी बोलते हैं। तो दोस्तों ये ग्रैब हैंडल आपको HF 100 में बिल्कुल चीप क्वालिटी का मिलेगा, आपको पाइप वाला मिलेगा। अगर आपकी बाइक गलती से गिर जाए तो बैंड हो जाना है या फिर मुड़ टूट जाना है, लेकिन आपकी TVS sport में आपको काफ़ी अच्छा ग्रैब हैंडल मिलता है, पकड़ने के बाद फील आती है और देखने के बाद ऐसा लगता है हाँ हमने बाइक के पैसे पे किए हैं तो टीवीएस वालों ने हमें कुछ चीज़ भी दी है। TVS sport में आपको रियर सस्पेंशन पर कवर की जरूरत भी नहीं है, क्योंकि उस बाइक का लुक्स इस हिसाब से डिजाइन किया गया है कि वो बाइक आपको बिल्कुल 100 या 110 सीसी की लगती ही नहीं, वो बाइक आपको 125 सीसी सेगमेंट की बाइक लगती है। लेकिन हीरो HF 100 में ये चीज़ काफ़ी मिस होती है और भाई कभी कभी तो छपरी टाइप सा भी लगता है कि रियर सस्पेंशन का कवर ही नहीं है। अगर बात की जाए हीरो HF 100 के थर्ड नेगेटिव की, तो दोस्तों आपको हीरो HF 100 के फ्यूल टैंक पे छोटे छोटे से ग्राफिक्स दिए गए हैं, लेकिन TVS sport के आपको फ्यूल टैंक पे भी और फ्रंट वाइजर पे भी और रियर में भी आपको काफ़ी ज़्यादा ग्राफिक्स मिल जाते हैं। हीरो HF 100 आपको बिल्कुल खाली खाली सी लगेगी, लेकिन आपकी TVS sport के साथ ऐसा नहीं है। और उससे मजे की बात यहाँ पर यह है, हीरो HF 100 में पूरी बाइक पे आपको स्टिकर ही मिलेंगे, हीरो की बैजिंग भी आपको स्टिकर में ही मिलेगी, लेकिन TVS sport के साथ ऐसा नहीं है। यहाँ पर आपको फ्यूल टैंक पर थ्री में टीवीएस की बैजिंग मिलती है। अब दोस्तों इससे आगे की बात की जाए और चलते हैं टायर साइज की ओर, तो दोस्तों दोनों बाइक्स में वैसे तो आपको कोई ज़्यादा बड़ा फर्क नहीं मिलता टायर्स में, लेकिन भाई आपकी TVS sport में आपको रियर टायर हल्का सा चौड़ा मिल जाता है, जिससे आपकी स्टेबिलिटी हल्की फुल्की बढ़ जाती है। ज़्यादा तो नहीं बढ़ेगी, लेकिन हाँ भाई HF Deluxe और स्प्लेंडर से बिल्कुल बेटर होगी, क्योंकि हल्का सा चौड़ा टायर यहाँ पर दिया गया है आपको TVS sport में। अब इससे अगले पॉइंट की बात कर लेते हैं, तो दोस्तों TVS sport का टायर तो आपको प्लस पॉइंट में मिलेगा, लेकिन भाई इस बाइक के आपको व्हील साइज नेगेटिव में मिलेंगे। वो इसलिए क्योंकि यहाँ पे आपको 17 इंच के अलॉय मिलते हैं और HF में आपको 18 इंच के अलॉय मिलते हैं। तो दोस्तों अगर अलॉय वाइज देखा जाए तो भाई आपकी HF Deluxe यहाँ पर विनर है। बात कर लेते हैं हैंडल बार की, तो दोस्तों आप TVS sport खरीद लीजिए या फिर HF 100 खरीद लीजिए, दोनों ही बाइक्स में आपको ब्लैक हैंडल बार मिलेगा। लेकिन दोस्तों अगर आप HF Deluxe खरीदते हैं तो यहाँ पर आपको क्रोम फिनिश में हैंडल बार मिलेगा। इससे अगले पॉइंट की बात की जाए तो दोस्तों HF Deluxe में कोई भी आपको पासिंग स्विच नहीं दिया गया है, लेकिन आपकी TVS sport में आपको पासिंग स्विच भी मिलेगा और उसके साथ साथ जो आपके स्विच की क्वालिटीज़ है वो काफ़ी प्रीमियम सी है, यानी कि हल्की फुल्की आपको टीवीएस अपाचे वाली फील यहाँ पर आएगी। लेकिन HF Deluxe या फिर HF 100 या फिर स्प्लेंडर में ऐसा नहीं है, वहाँ पे आपको आज भी 100 साल पुराने वही वाले स्विच मिलते हैं। लेकिन अब बात कर लेते हैं TVS sport versus HF Deluxe. अगर बात की जाए आपकी TVS sport के किक वाले वेरिएंट की, तो वो लगभग आपको सड़सठ हज़ार का ही पड़ना है ऑन रोड। लेकिन अगर आप HF Deluxe किक वाला वेरिएंट खरीदेंगे तो ये आपको तिहत्तर हज़ार का पड़ेगा। अब आप खुद देख सकते हैं लगभग छः हज़ार रुपये का बिल्कुल सीधा सीधा अंतर है, और छः हज़ार रुपये देने के बाद भी आपको वही वाला छोटा इंजन मिलेगा। लेकिन हाँ भाई इतना है, TVS sport जितने ग्राफिक्स अब आपको हीरो HF Deluxe पर भी मिल जाएंगे, फ्यूल टैंक पर और भी कहीं कहीं। और उस सब के साथ साथ यहाँ पर आपको ग्रैब हैंडल अच्छा मिल जाएगा और सस्पेंशन कवर मिल जाएंगे। मतलब ये दो HF Deluxe में दो चार कमी की गई थी, ये सब आपकी पूरी हो जाएंगी, लेकिन उसके लिए आपको छः हज़ार रुपये ज़्यादा देने पड़ेंगे। लेकिन पासिंग स्विच आपको नहीं मिलेगा और उस सब के साथ साथ यहाँ पर आपको इंजन फिर भी छोटा मिलेगा और वाइब्रेशन भर भर के मिलेंगे। उस सब के साथ साथ रियर टायर फिर से पतला ही मिलेगा और आपकी बाइक छः हज़ार रुपये ज़्यादा देने के बाद भी बिना ट्यूबलेस टायर के होगी और बिना सेल्फ स्टार्ट के होगी।
लेकिन अगर आप चाहते हैं मुझे तो भाई सेल्फ स्टार्ट वाली बाइक चाहिए, तो अगर आपको TVS sport सेल्फ वाली चाहिए तो ये लगभग आपको छिहत्तर हज़ार रुपये की पड़ेगी और आपकी HF Deluxe अठहत्तर हज़ार रुपये की पड़ेगी ऑन रोड। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं दो हज़ार रुपये का अंतर यहाँ पर भी आ जाता है। लेकिन आपकी TVS sport में मैंने जो आपको चीज़ें बताई हैं वो सारी चीज़ें मिलेंगी और उसके साथ सेल्फ ऐड हो जाएगा। और आपकी हीरो HF Deluxe में भी आपको वही वाली सारी चीज़ें मिलेंगी, उसके साथ सेल्फ ऐड हो जाएगा। लेकिन दोस्तों आप देख सकते हैं आप अठहत्तर हज़ार रुपये एक ऐसी बाइक के लिए दे देंगे जिसमें आपको चौड़ा टायर नहीं मिलेगा और उस सबके साथ साथ यहाँ पर आपको वाइब्रेशन फिर से भर भर के मिलने वाली है, जो मैंने आपको भी किक वाले वेरिएंट में बात बताई, मतलब सब कुछ सेम ही होगा, बस यहाँ पर आपका सेल्फ लगा दिया जाएगा। अब भाई इंजन पावर और बाकी ग्राफिक ग्राफिक्स की तो सारी बातें हो गई, अब बात कर लेते हैं आपको दोनों में से लेनी कौन सी बाइक चाहिए। तो दोस्तों अगर आप मेरी सलाह लेंगे तो भाई बिल्कुल TVS sport यहाँ पर विनर है, चाहे आप फिर सेल्फ स्टार्ट में खरीदें या फिर आप किक स्टार्ट में खरीदें। लेकिन भाई अगर आपको हीरो की ही बाइक लेनी है, आपको टीवीएस की बाइक पर नहीं जाना, तो भाई आपके लिए अगर आप सोच रहे हैं कि मैं तो तिहत्तर चौहत्तर हज़ार रुपये Hero H F Deluxe kick start पे लगाऊं, तो भाई आप बिल्कुल गलत सोच रहे हैं। फिर आपके लिए बेहतर रहेगी हीरो HF 100, आपके कम से कम छः सात हज़ार रुपये बच जाएंगे और आपको बिल्कुल सेम ही बाइक मिलेगी, बस हल्का फुल्का आपको ग्राफिक्स से कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा। अब भाई आप इतने बुद्धिमान अगर हैं कि अपने ग्राफिक्स के चक्कर में छः सात हज़ार रुपये वेस्ट नहीं करेंगे, तो भाई आप बिल्कुल हीरो HF 100 ही लें। लेकिन दोस्तों अगर आपको तो बिल्कुल ग्राफिक्स के बिना काम ही नहीं चल रहा, तो भाई आप चाहें तो HF Deluxe की स्टार्ट ही ले सकते हैं, आपका पैसा आपकी मर्जी। लेकिन यहाँ पर बिल्कुल अकलबंदी का सौदा यही होगा कि आप Hero H F Deluxe kick start ना लेकर हीरो HF 100 ले लें। और अगर आपको सेल्फ स्टार्ट ही चाहिए तो भाई आप बिल्कुल हीरो HF Deluxe या फिर TVS sport देख सकते हैं। वैसे तो वहाँ पर भी सेल्फ स्टार्ट वाइज अगर देखा जाए तो वहाँ पे भी आपकी TVS sport बिल्कुल विनर है हीरो HF Deluxe और हीरो HF 100 से। मैं तो यही कहूँगा अगर आपकी हीरो TVS sport में ट्यूबलेस टायर मिलने लगे तो आपकी स्प्लेंडर को भी अच्छी खासी पटकी दे सकती है TVS sport. और दोस्तों सबसे मजे की बात यहाँ पर यह है, TVS sport में आपको हेडलाइट काफ़ी अच्छी मिलती है, उस सबके साथ साथ यहाँ पर आपको पासिंग स्विच मिलता है। और भाई आपकी बाइक की लुक्स मतलब आपको बिल्कुल नहीं लगेगा हंड्रेड सीसी की बाइक आप चला रहे हैं, आपको लगेगा आप तो 110 सीसी और 125 सीसी के बीच की बाइक चला रहे हैं और TVS sport 110 सीसी की बाइक है भी। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है आपके सभी डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। अगर आपको अभी भी कोई क्वेश्चन है तो प्लीज़ आप कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करें, मैं आपकी रिप्लाई देने की पूरी पूरी कोशिश करूंगा। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और auto Expert Diary को सब्सक्राइब करें। और नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पर लाया जाए प्लीज़ कमेंट करके जरूर बताएं।